नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त Rohitash yadav। GALA GAMES क्या कुछ हो सकता है, क्योंकि HALVING बहुत नज़दीक है। जैसे आपकी एलटीसी की HALVING जो है अगस्त में है, वैसे ही इसकी HALVING उससे पहले है, यानी कि जुलाई में है। आज इस पे बात करेंगे। और binance ने देखिए कुछ मल्टी चेन यूज करने वाले टोकन्स को अपने यहाँ फिलहाल सस्पेंड कर दिया है। आप वहां पर जो है कोई डिपॉजिट विड्रॉ नहीं कर सकते, तो उस पर भी बात करेंगे। बाकी मार्केट में क्या चल रहा है वो भी बताते हैं। तो पहले लेते हैं GALA GAMES को। देखिए HALVING बहुत नज़दीक है और क्या कुछ हो सकता है, क्योंकि HALVING पर तो यही सोचा जाता है, यही सुना जाता है कि साहब अच्छा खासा स्पाइक आता है। तो क्या GALA GAMES में भी ऐसा होगा, हो सकता है या नहीं हो सकता? पहले तो देखिए अभी रिसेंटली जो इसमें अपडेट्स हुए, चलो थोड़ा सा उस पर बात कर लेते हैं, इसकी सप्लाई वगैरह क्या है, कितनी है, वो भी देख लेते हैं। उसके बाद फिर बात करेंगे क्या प्राइस कहीं कुछ जाएगा या यूं ही रह जाएगा मामला। चलो पहले मैक्सिमम सप्लाई इसकी 50 बिलियन की है, सर्कुलेशन में अभी 21 बिलियन, और ये सर्कुलेशन वाली बड़ी ही उसमें रही कंफ्यूजन में, अलग अलग साइट्स पे इसकी अलग अलग सब, कहीं 7 बिलियन दिखाई दे रही है, कहीं 21 बिलियन दिखाई दे रही है, कहीं 24 बिलियन दिखाई दे रही है। तो इस तरीके से ये सब रहा। लेकिन अब जो है 21 बिलियन लगभग कंफर्म है कि अब 21 बिलियन जो है इसकी सर्कुलेशन में है। इसकी सप्लाई का ही हमेशा से पंगा रहा है, क्योंकि सप्लाई इसकी जो है कुछ खुद को भी इनको जायज़ नहीं पता कि कैसे मैनेज करना है। दिक्कत यहीं पर आ रही थी इसकी सारी की सारी सप्लाई पर। और अब यह कॉइन मार्केट कैप पर 21 बिलियन आपका शो करेगा और कॉइन गीको पर आपका 24 बिलियन शो करेगा, यानी कि सर्कुलेशन में। अब आगे आते हैं तो ऑल टाइम हाई से अभी भी ये लगभग 97% नीचे है, यानी अगर रुपए में इसको मैं बताऊं तो लगभग इकसठ बासठ रुपए के आसपास इसका प्राइस गया था जब इसका ऑल टाइम हाई बना था, और अभी फिलहाल इसका प्राइस चल रहा है 2 रुपए पर। तो 2 रुपए और कहां इकसठ रुपए, तो भाई ठीक है उतना ही नीचे है लगभग, ठीक है। और डॉलर में 0.025 की सीरीज चल रही है। अभी रिसेंटली इन्होंने जो है माइग्रेट भी किया, तो गाला वी टू मोस्टली लोगों को मिल ही चुका है, तो अब उसी के आधार पे आगे इन्होंने अपने सारे के सारे डेवलपमेंट कर रखे हैं और करेंगे। अब देखिए गेम्स के बारे में देखिए और डिटेल में तो बाकी मैं कई इस पे वीडियो बना चुका हूं, आप वो वाले वीडियो सर्च कर सकते हो मेरे वीडियो सेक्शन में जाके। लेकिन यहां आप जो रिसेंट होने वाला है मैं उसके बारे में बताने वाला हूं। अब जैसे ये अभी जो 21 जुलाई, हाँ 21 जुलाई को इसकी HALVING है, पर ईयर होती है। अब पीछे यानी कि 2022 में 21 जुलाई को जब HALVING थी इसकी, उस टाइम इसका प्राइस लगभग लगभग आप उन्हें 50 से 55% स्पाइक हुआ था। क्या इस बार भी ऐसा हो सकता है? लेकिन यहां देखिए सारा डिपेंड करता है। मैं हमेशा से कहता हूं देखिए HALVING से भी कुछ नहीं होगा, डिपेंड करता है कि मार्केट का मूड कैसा है, मार्केट का सेंटीमेंट कैसा है। HALVING अपनी जगह पर वो शेड्यूल है, वो तो होगी, अपने टाइम पर होगी, लेकिन डिपेंड करता है कि मार्केट में जो पैसा लगाने वाले लोग हैं क्या वो मौजूद हैं या बियरिश ज्यादा हावी हैं। यही सिनेरियो पिछले साल भी था। तो पिछले साल 2022 में लगभग इस टाइम पर जब GALA की HALVING थी, बीटीसी आपका लगभग 30-32% के स्पाइक पर था और उस टाइम GALA ने आपको लगभग 55% के आसपास आपको रिटर्न दिया था। ये 2022 की बात कर रहा हूं, यानी कि HALVING के टाइम की। लेकिन इस बार बीटीसी आपका देखिए परफॉर्म उतना अच्छा नहीं कर रहा है, क्योंकि आप अभी भी बीटीसी देखिए 30,700 पर ट्रेड कर रहा है, लेकिन यहां अभी भी कोई ऐसा सेंटीमेंट नजर नहीं आ रहा है जो कि यहां से अचानक से बीटीसी भागेगा। अब वो केवल उसी आधार पर हो सकता है जब आपका ईटीएफ का अप्रूवल धड़ाधड़ मिलना शुरू हो जाए। देखिए फ्यूचर में दो कंपनियों को मिल चुका है, लेकिन अभी भी ईटीएफ जो है स्पॉट में बाकी है। केवल एक कंपनी का नाम निकलने में आ रहा है जो कि अभी भी उसको भी क्लियर कट नहीं बोला गया है कि एसएससी की तरफ से अभी भी वो चीज नहीं निकली है कि हाँ हमने इसको स्पॉट में जो है ईटीएफ दे दिया। अगर ईटीएफ की न्यूज 21 तारीख से पहले पहले आपकी धड़ाधड़ निकलनी शुरू हो गई, उनको ईटीएफ मिलना शुरू हो गया, ब्लैक रॉक हो गया, फिडेलिटी हो गया या आर्क इन्वेस्टमेंट हो गया, इनको अगर किसी को भी मिला तो देखिए फिर बीटीसी में आपको एक स्पाइक नजर आएगा, तो फिर आपको इस GALA के प्राइस में भी इंक्रीजमेंट अच्छा मिल सकता है। वरना आप नॉर्मल ही मान के चलें, ज्यादा कोई उम्मीद ना करें। देखिए मैंने आपको बहुत क्लियर कट समझा दिया कि HALVING शेड्यूल है वो तो होगी, लेकिन प्राइस आपका डिपेंड करता है मार्केट के सारे सिनेरियो पर। अब 2022 में एक करोड़ इकहत्तर लाख तेईस हजार दो सौ अस्सी GALA जो है पर डे ड्रॉप किए जाते हैं, उसका आधा हो जाता है लगभग, ये मान लीजिए जब भी HALVING होती है उसका आधा हो जाता है। तो अब पिछले साल पिचासी लाख इकसठ हजार छह सौ तैतालीस GALA टोकन्स रह गए थे, यानी कि पर डे इतना ड्रॉप होता है, पर डे एक तरह से इंसेंटिव या रिवार्ड एक तरह से दिया जाता है, उसका वो क्या कहते हैं हाफ हो जाता है। तो अब इसका भी हाफ हो जाएगा इस साल यानी कि 2023 में। अब बात तो वहीं आ गई सारी घूम के कि भाई प्राइस कितना जाएगा। तो प्राइस तो मैंने आपसे कहा अगर मार्केट का सिनेरियो अच्छा लगा तो हो सकता है जैसे पिछली साल इसने पचास परसेंट पचपन परसेंट का आपको एक रिटर्न दिया, मे भी मिल जाए, लेकिन ये सब है 50-50। क्यों? क्योंकि अगर मार्केट का सिनेरियो अच्छा रहा तो ही GALA आपको रिटर्न अच्छा देगा। यहां पर हो सकता है आपको 50% मिल जाए, लेकिन मार्केट का सिनेरियो अच्छा नहीं रहा, बीटीसी आपका यूं ही साइडवे मूवमेंट चलता रहा या यहां से थोड़ा सा डाउनफॉल आया, तो फिर देखिए उम्मीद ज्यादा की मत करना, थोड़ा बहुत तो देखिए वो तो मिलेगा, उसकी तो कोई दिक्कत नहीं है, वो थोड़ा बहुत मिलेगा 5-10। दूसरा अपडेट इसमें हो रहा है इनकी ब्लॉकचेन का। देखिए ब्लॉकचेन आ रही है GALA का लॉन्ग टाइम विजन तो ठीक है, ये HALVING तक का ही मैं बता रहा हूं, लेकिन लॉन्ग टाइम विजन अगर GALA का लेके चलते हो तो GALA ठीक है, GALA अपनी परफॉर्मेंस देगा, लेकिन वो लॉन्ग टाइम विजन का है। अब इनकी ब्लॉकचेन भी है, ब्लॉकचेन के भाई अभी टेस्टिंग वगैरह है, अभी पूरी तरीके से नहीं आई है, लेकिन उसमें भी GALA का यूज केस रहेगा भाई, वहां बर्निंग GALA की बढ़ेगी। दूसरा, जितने गेम्स हैं GALA के वो अपने ही ब्लॉकचेन पे आएंगे सारे। अभी क्या है, अभी इन्होंने केवल एक गेम को अपनी चेन पे टेस्ट किया है। तो इस तरीके से देखिए अभी वो इनकी जो ब्लॉकचेन है उसको एक तरह से क्या कहेंगे, रिफाइन कर रहे हैं या एक तरह से टेस्टिंग कर रहे हैं, उसमें किसी तरह के बग्स होंगे उनको बाहर कर रहे हैं। तो जितने भी GALA के गेम्स फ्यूचर में आएंगे या अभी जो भी हैं तो वो अपने आप ऑटोमेटिकली फिर जो GALA की खुद की ब्लॉकचेन पे आएंगे। तो डेवलपमेंट देखिए GALA में अगर देखें तो अच्छे हो रहे हैं। तो डेवलपमेंट के मामले में तो देखिए ठीक है, वो सप्लाई का पंगा इसमें है, सप्लाई की वजह से ही इसके प्राइस में आप देख रहे हैं डाउनफॉल आपको ज़्यादा दिखाई देता है, क्योंकि अनाप शनाप सप्लाई इसकी मार्केट में आ जाती है। तो इस वजह से आपको इसमें ये, लेकिन सप्लाई का आप बर्निंग से जैसे ये एक तरह से कनेक्ट करेंगे तो अपने आप ही फिर सब कुछ ठीक हो जाएगा। मेन चीज है इसकी बर्निंग, तो बर्निंग शेड्यूल और इसका सप्लाई का मार्केट में आना, दोनों जब जो है पूरा प्रॉपर तरीके से एक तरह से मैनेज हो जाएंगे तो फिर GALA में वो वाली प्रॉब्लम्स भी खत्म हो जाएंगे। अब तक की जो प्रॉब्लम थी, माइग्रेट क्यों करना पड़ा, इस सप्लाई की वजह से ही करना पड़ा, क्योंकि भाई मैक्सिमम सप्लाई 50 बिलियन भी एक तरह से देखा जाए तो बहुत है, तो इसी वजह से इसका माइग्रेशन किया गया। तो कुल मिला के अगर मैं आप सब सब एक ही बात कहूं कि HALVING अपनी जगह पर है, प्राइस बढ़ना डिपेंड करता है मार्केट के मूड पर। तो जो लोग पूछ रहे थे सर GALA की HALVING है, प्राइस कितना जाएगा ऊपर, तो भाई बीटीसी को भगाइए आप ऊपर, बीटीसी को आप जितना ऊपर भगा लेंगे उतना ही आप GALA में अच्छा रिटर्न पा लेंगे। तो यहां पर आपके लिए एक न्यूज और भी है जो binance से निकल के आ रही है। binance ने फिलहाल कुछ ऐसे टोकन्स का सस्पेंशन कर रखा है और जो मल्टी चेन का यूज करते हैं, सॉरी मल्टी चेन ब्रिज का यूज करते हैं। अब ब्रिज क्यों? क्योंकि कहीं ना कहीं ब्रिज हैक होते हैं, उससे क्या होता है कि कहीं ना कहीं इंपैक्ट पूरे इकोसिस्टम पे पड़ जाता है। तो binance ने कहीं ना कहीं हो सकता है कि यही सब देख के कुछ टोकन्स का नाम लिया है, जैसे पोल्का स्टार, अल्टीमेट पे, BIFI, Superverse, Terravella, spell token, Alpaca finance और हार्वेस्ट फाइनेंस। ये कुछ टोकन हैं जिनको अभी फिलहाल उसने मल्टी चेन के लिए बंद कर दिया कि आप इनका कोई भी डिपॉजिट विड्रॉल नहीं कर सकते मल्टी चेन का यूज। हाँ, किसी और चेन का यूज करके आप कर सकते हैं, केवल मल्टी चेन ब्रिज का आप यूज नहीं कर सकते। तो binance ने फिलहाल एक ही अपडेट दिया है। तो भाई देख लीजिए, इसमें जो भी अगर किसी का भी है और वो मल्टी चेन का यूज करता है तो भाई आप किसी दूसरी चेन के जरिए आप अपना विड्रॉ ट्रांसफर जो भी करना चाहे कर सकते हैं। एक तरह से डीलिस्ट नहीं किया है, आप यहां ये कंफ्यूजन में ना रहें कि binance ने डीलिस्ट किया, डीलिस्ट नहीं किया है, केवल जो मल्टी चेन ब्रिज का यूज करते हैं उनके लिए ये सर्विस एक तरह से बंद की है। बाकी मैं लिस्ट आपको साइड में दे रहा हूं, आप देख लीजिए। और बाकी आप binance के उस पर भी ट्विटर हैंडल पे देख सकते हैं, उन्होंने बाकायदा ये अपडेट आपको दिया हुआ है। मोस्टली चेन बहुत कम हैक होती हैं, ब्रिज ही जितने हैं वो हैक होते हैं, तो इसीलिए शायद binance ने ये स्टेप उठाया है। बाकी देखिए मार्केट आपका 30,700 पर बीटीसी अभी ट्रेड कर रहा है, जो बहुत ज़्यादा ना तो नीचे है ना ही ऊपर है। सुबह करीब 400 डॉलर नीचे था, अभी लगभग 500 डॉलर एक तरह से नीचे आ चुका है। लेकिन यहाँ केवल मैंने कहा ना, यहाँ माइनर्स और बड़े बड़े इंस्टीट्यूट्स कुछ जो है एक तरह से सेल कर रहे हैं, उसी की वजह से आपको ये थोड़ा सा डाउनफॉल नजर आ रहा है। तो कोई नहीं, टेंशन लेने की बात नहीं है। केवल हम तो कह रहे हैं कि एटीएफ का वेट है कि कैसी तरीके से एटीएफ मिलना शुरू हो जाए तो यहाँ पर देखिए मार्केट में एक आपको अच्छा मूवमेंट दिखाई देगा। तो प्लीज टेंशन में नहीं, मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए। चलिए फिर मिलते हैं, नमस्कार।